हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं। प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगाकर जीवन यापन करते हैं। लेकिन जब कॉविर आया तो वे क्लास नहीं ले सके। इतने सारे महान शिक्षन एप के आगमन के साथ कई ने अपन यदि आप केवल एक बार वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और इन कक्षाओं को सूची बद करते हैं तो आप अगले वर्ष फिर से इन कक्षाओं का उप्योग कर सकते हैं। रोबोटिक्स के लिए कक्षाएं सूची बद होने के बाद बाद में कक्षाएं लेने की कोई पूर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं। उन्हें अपना छात्र बनाएं और कक्षाओं लें। एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे ट्यूशन छात्र मिलते हैं। इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाएं बन गया है या साबित करके कि शिक्षा के बल एक व्यवसाएं नहीं है अपने कोशल को साबित करें। बहतर आए प्राप्त करें। अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे। mytutor.com दुनिया भर के शिक्षक और संस्थान ट्यूशन लेने के लिए इस वेब पोर्टल का उप्योग कर सकते हैं। दुनिया एक ओनलाइन क्लास की तरफ बढ़ रही है। फिर आपके छात्र एक ओनलाइन कक्षा में चले जाएंगे। ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के यह बहुत महेंगा है। लेकिन सामान्य शिक्षक इस वेब साइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं। प्रोबोटिक्स क्लास क्या है? प्रोबोटिक्स कक्षाएं एक वेब पोटल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं हैं। जो एक बार ली गई ट्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उप्योग करती हैं। वेब पोटल पर डैनिक कक्षाओं के विडियो और नोट्स की सूची बनाएं। इनका उप्योग बाद में बिना कक्षाएं लिए छात्रों को ट्यूशन कक्षाएं देने के लिए किया जा सकता है। शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है। अधिक जानकारी के लिए ये कैसे काम करता है। देखें। माया वेब पोटल पर मैं किन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूं। स्कूल पाठ्यक्रम, कॉलेज पाठ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाध्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पी एस सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन। ये सब विशय जैसे सभी विशयों में कक्षाएं ले सकते हैं, शिक्षक छात्रों से फीज कैसे लेते हैं, फीज सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए, इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पाइमेंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर से केवल किराया लिया जाता है, शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है, माया पोर्टल के माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है? माया बहुत कम मास से किराया लेती है, अधिक जानकारी के लिए मूल्य देखें, क्या मुझे भुगतान कर से पहले डेमो मिल सकता है जी हां बिलकुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा शिक्षकों के लिए डेमो प्राप्त करने के लिए क्या करें यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो डेमो उपलब्ध होगा डेमो कितने दिनों में उपलब्ध होगा यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आपको पहले साथ दिनों के लिए सभी सुविधाओं के साथ एक डेमो प्राप्त होगा, मत भूलो, यदि आप एक शिक्षक हैं, तो केवल पहली बार शिक्षक के रूप में पंजी करन करें, यदि आप एक छात्र के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे। शिक्षक का पंजी करन कैसे करें। देमो कैसे प्रापत करें। अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करन करें। पहले इस फॉर्म को भरें। नियम औ और शर्तने स्वीकार करें, रजिस्टर पर क्लेक करें, अपने मेल पर जाने के बाद, माया ट्यूटर सक्रियन मेल खोलें, सक्रियन लिंक पर क्लेक करें, मेंबर लॉगिन का चयन करने के बाद, अपना मेल आईडी और पास्वर्ट दर्ज करें और फिर लॉगिन करें, ये आ गूगल के साथ लॉग इन चुने देमो अब तैयार है अपनी प्रोफाइल संपादित करें यह विडियो देखें अपना पार्थ्य क्रम और मॉड्यूल बनाएं देमो के बाद माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है? इस पोर्टल पर कितने पार्थ्य क्रम सूची बद किये जा सकते हैं? पार्थ्य क्रम असी मिद के रूप में सूची बद किया जा सकता है इस पोर्टल में कितने चात्रों को जोड़ा जा सकता है? आप असी मिद चात्रों को जोड़ सकते हैं क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं अभी रजिस्टर करें और अधेग जानकारी के लिए डेमो आजमाएं पाठ्य क्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है एक पार शिक्षक मंजी क्रित हो जाने के बाद पाठ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं पीडिएफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें इस पर हर जगह विडियो होंगे। आए इन विडियो को देखें और पाठ्यक्रम की सूची बनाएं। मैं एक छात्र हूँ। क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा। नहीं। यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्त है। छात्र शिक्षक और पाठ्यक्रम पा सकते हैं। लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी। मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पाठ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूँ। पाठ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय। संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें। यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें। स्थान दर्ज करें और खोजें। अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं। यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्यस्थानों के नामों से खोजें। वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें। अब आप इस शिक्षक का संपर्ग पता। WhatsApp नमबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं। यहां आप सीधे शिक्षकों के WhatsApp पर चैट कर सकते हैं। या शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं। लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं। तो आपको पंजी करन या लॉग इन करने की आवश्यक्ता है, एक रजिस्टर क्या है, लॉग इन क्या है, यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा, यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजी करन करें यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आप इस पोर्टल पर अध्यान नहीं कर पाएंगे सबसे पहले छात्रों को यहां पंजी करन करना होगा इन सभी फॉर्म को भरें आपके मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल एक्टिवेट लिंक पर ख्लेट करें रजिस्टर अब पूरा हो गया है अब आप अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट डाल कर लॉग इन कर सकते हैं चयन करें मेंब पहुझ अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट से लॉग इन करें या गूगल के साथ लॉग इन का चयन करें उन विशयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यकता है इसके लिए यहां खोजें कर दोजें जिनकी आवश्यकता है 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 झाल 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 झाल